तो उसके भारत की ओर बढ़ने की एक वज़े ये थी कि वो एक योगी से मिलना चाहता था और ये सीखना चाहता था कि वो अमर कैसे बने फिर उन्होंने सिकंदर से कहा हमें वो योगी मिल गए हैं पर वो आना नहीं चाहते जीवन में एक बार उसने बुद्धिमानी का एक काम किया इसी कारण से हमने उसका तीसरा नाम हटा दिया देखे सिकंदर हमारी स्कूल की इतिहास की किताबों में कहा जाता है सिकंदर महान उन्हें सिर्फ पहला और बीच का नाम पता है उन्हें आखरी नाम नहीं पता उसका नाम था सिकंदर महान बेवकूफ पर ये बहुत लंबा है तो किसी ने नाम का आखरी हिस्सा हटा दिया जैसे ही आप इस दुनिया में ऐसे आदमी को महान आदमी बना देते हैं तो कई तरीकों से आप मानवता का भविश्य नश्ट कर देते हैं क्योंकि 16 साल की उम्र से ही मेरे खैल से वो 32, 33 की उम्र में मर गया था उसने लोगों को बस मारा, वो मारता गया, मारता गया, बेवज़ए बस नई जगा जाकर लोगों को मारना, नई जगाओं पर जाना और मारना और कहना कि मैंने इसे और उसे जीत लिया है और उसने अपने साथ अपने देश के तमाम युवा इकठा कर लिये थे जो उसके साथ लड़ाईयां लड़ते थे थोड़े थोड़े दिनों के बाद वो अपने एक साथी को मार देता था बस कोई आरोप लगा कर क्योंकि हमेशा ऐसे तानाशाह को लोग धोका देते हैं और उसे डर होता है कि कोई धोका देदेगा तो वो कोई बहाना खोचकर कहते उसने ऐसा किया था और उसे लोगों के सामने मार दिया जाता वो उसका अपना करीबी आदमी होता था वो उसके साथ चल रहा था पर सिकंदर उसे मार देता था ताकि बाकी सब डरे रहें थोड़े दिन गुजरते और वो एक एक करके अपने करीबी साथियों को मारता रहता बस एक मिसाल कायम करने के लिए वो ऐसा इंसान था वो हर समय मौद बाढ़ता रहता था पर खुद मरना नहीं चाहता था वो चाहता था सब मर जाएं पर खुद मरना नहीं चाहता था तो उसके भारत के और बढ़ने की एक वज़े ये थी क्योंकि प्राचीन भारत और ग्रीज के बीच बहुत लेंदेन होता था जामिती, गनेत और योग का आदान प्रदान डिल्फी में एक लिंग है जिसे पृत्वी की नाभी माना जाता है क्योंकि उसे मनीपूरक चक्र की तरह बनाया गया था उसमें मनीपूरक को बहुत शक्तिशाली रूप से स्थापित किया गया था अब उसे उसके मूल स्थान से हटा कर संग्रहाले में रख दिया गया है पर फिर भी थोड़ा चटका हुआ है मेरे ख्याल से काफी विक्रित हो गया है पर फिर भी बहुत शक्तिशाली है वो ने भारत के रहसे दर्शी योगियों के बारे में सुन रखा था तो उसने सुना था कि ऐसे योगी हैं जो अमर हैं तो उसके भारत पर चढ़ाई करने की एक वज़ये ये थी कि वो एक योगी से मिलना चाहता था और ये सीखना चाहता था कि वो अमर कैसे बने तो जब वो पास पहुँचा, जब वो शायद हिंदु कुष पहाडों के पार पहुँचा, उसने पहाडों को पार किया, वो दूसरी तरफ पहुँचा और सबसे पहले उसने ये कहकर कुछ आदमी भेजे, कि देखो वहाँ क्या चल रहा है, और अगर कोई योगी या रहस्य दर्शी मिल जाए, तो उसे यहाँ ले आओ, तो वो ढूनने निकले और फिर उन्होंने देखा एक योगी पेड़ के नीचे बैठा था, और उसने सिर्फ लंगोटी पहन रखी थी, और वो पर्मानंद में था, उन्होंने जाकर उसे देखा और बुले, ए, तुम हमारे साथ चलो, हमारे सिकंदर ने बुलाया है, शायद आपको पता हो, कि आज भी अफगानिस्तान में कई लोगों का नाम इसकंदर या सिकंदर रखा जाता है, इसका असली शब्द या मूल शब्द है, सकंद, सकंद, शिव के पुत्र हैं, जिने हम तमिलनाडू में मुरुगा कहते हैं, सकंद एक महान योद्धा थे, तो ये शब्द मशूर हो गया, जो भी अच्छा योद्धा होता, वो सकंद या सकंदर बन जाता, सकंदर, सकंदर, सिकंदर, इस शब्द में बदलावाते गए, तो वो उनसे बोले, योगी, चलो, योगी ने हस कर कहा, मैं कहीं नहीं जाओंगा, फिर उन्होंने तलवारे निकाल ली, वो हिंसा करने वाले लोग थे, वो सिर काटने से पहले सोचते नहीं थे, उनके लिए, उनके लिए ये कोई बड़ी बात नहीं थी, एक दिन में सैकडो सिर काट कर भी उन्हें पश्टावा नहीं होता था, तो बहुत आक्रमक लोग, उन्होंने तलवार निकाल कर कहा, या तो तुम चलो या हम तुमारा सिर काट देंगे, योगी ने कहा, देखे, मैं या इस तरह इसलिए बैठा हूँ, क्योंकि जो भी मुझे करना था, वो हो चुका है, आपको मेरा सिर चाहिए, तो ले लीजे, पर आपको मेरा ज्यान या मेरी बुद्धि मत्ता नहीं मिलेगी, आपको मेरा सिर चाहिए, तो ले लीजे, फिर उन्होंने एक दूसरे को देखा, उन्होंने ऐसा इंसान कभी नहीं देखा था, जो उनकी तलवारों से ना डरा हो, क्योंकि वो सिर डरा नहीं रहे थे, वो सिर काट भी सकते थे, यही उनका काम था, उन्होंने कभी ऐसा इंसान नहीं देखा जिसमें कोई डर ना हो वो कह रहा है ठीक है मेरा सिर काट दो ओ ये आदमी वाकई अमर होगा अगर कोई कहता है ठीक है मेरा सिर काट दो तो वो अमारी होगा फिर उन्होंने उसे मनानी की कोशिश की कृपया हमारे साथ चलिए, योगी ने कहा नहीं अगर उन्हें मिलना है तो वो आएं, वो अमरता के बारे में जानना चाहते हैं तो वो आएं फिर सानिक बूले, अरे इन्हें इस बारे में पता है, तो हमें उन्हें चोट नहीं पहुचानी चाहिए और वो वापस चले गए उन्होंने सिकंदर से कहा, हमें योगी मिल गए हैं, पर वो आना नहीं चाहते वो कहीं जाकर नहीं सिखाते, आपको वहाँ जाना होगा, वो स्कूल है तो सिकंदर खुद वहाँ गया घोडे पर बैठे हुए बहुत तन कर वो बोला लगता है आप अमर्ता के बारे में जानते हैं, मैं भी जानना चाहता हूँ योगी ने उसकी और देखकर कहा, पहले इस मूर्ब घोडे से नीचे उत्रो आप ऐसे जानवर पर बैठते हैं, जो आपसे कम बुद्धिमान है और अचानक आप ऐसे तन जाते हैं, क्या आपने देखा है, जैसे ही लोग घोडे पर बैठते हैं, उन्हें लगता है कि वो एक बड़ी हस्ती है अगर आप ऐसे जानवर की सवारी कर सकें, जो आपसे कहीं ज्यादा बुद्धिमान है, तब कोई बात है आप एक मूख चार पैर वाले जानवर पर सवार हैं, आप वो बेचारा आपको ढोना नहीं चाहता, पर क्या करें तो सिकंदर नीचे उत्रा और उसमें पूछा, मैं अमर होना चाहता हूँ, क्योंकि वो अब उतना मजबूत नहीं रहा था, जैसा पांच-दस साल पहले था शरीर कुछ समय बाद इस तरह की चोटे नहीं जेल पाता धीरे-धीरे ये ठक जाता है तो वो बोला, मैं अमर्ता के बारे में जानना चाहता हूँ, क्या आप मार्ग दर्शन करेंगे योगी ने उसे देखा और समझ गए इससे कुछ बोलकर भी कोई फाइदा नहीं होगा वो बोले, हाँ अगर तुम अमर होना चाहते हो, तो रास्ता इधर से है उन्होंने पूरा रास्ता समझा दिया जंगलों से गुजरता हुआ एक कठिन रास्ता मेरे बताए रास्ते पर जाओ, वहाँ तुम्हें एक छोटी गुफा मिलेगी उस गुफा में एक साफ पानी का कुंड है चुलू भर पानी पीकर तुम अमर हो जाओगे तो वो अपने सैनिकों के साथ चल पड़ा जैसे जैसे वो आगे बढ़ा तीन दिन बाद योगी द्वारा बताए रास्ते के सभी पड़ाव चिन मिलते गए फिर उसने देखा उसके साथ पान्च-छे सिपाही थे अगर ये लोग भी पी लेंगे अगर वो अमर हो गए तब मैं उनसे कैसे निपटूँगा क्योंकि जीवन भर उसने लोगों को मौत का डर दिखा कर हर चीज़ की अब अगर ये पाँच-छे सैनिक पानी पी लेते हैं और वो भी अमर हो जाते हैं तो मुश्किल हो जाएगी कोई कंट्रोल नहीं रहेगा धर्ती पर पाँच लोगों का अमर होना अच्छा नहीं है बस मैं अमर रहूं ये ठीक है तो उसने कहा तुम लोग यहीं रुको यात्रा के अंतिम हिस्से में उन्हें पीछे छोड़कर वो अकेला आगे गया फिर उसे वो गुफा मिली गुफा के अंदर उसे एक साफ पानी का कुंड दिखा वो अंदर जाकर पानी पीने ही वाला था कुंड के दूसरे किनारे पर बैठे एक कववे ने कहा रुको उसने कववे को देखा सभाग्य से पानी हाथों से रिज जाता है कवव बोला देखो मैंने ये पानी पिया था पता नहीं कितने लाख साल हो गए और अब मैं मर भी नहीं सकता मैं बस यहां हमेशा के लिए बैठा हूँ कल्पना कीजिए अगर आप अमर हो जाएं तो आप आत्मा हत्या भी नहीं कर पाएंगे मैं चाहता हूँ कि आप बस कल्पना करें आपके साथ सबसे बुरी चीज यही हो सकती है कि आप एक दिन मर भी नहीं सकते कोई रात नहीं मैं लाखों सालों से यहां बैठा हूँ मैं कुछ नहीं कर सकता मैंने अपनी जाती की कई पीडियां देखी हैं मुझे अभी किसी चीज में रुची नहीं है पर मैं मर नहीं सकता क्या तुम्हें मेरे जैसी किस्मत चाहिए सिकंदर वहीं बैठकर पानी और कव्वे को देखता रहा उसने पहली बार बुद्धिमानी की एक चीज की इसलिए हमने उसका तीसरा नाम हटा दिया वो पानी पीए बिना चला गया और हम कितने सौभाग गिशाली हैं कि वो अब धर्ती पर नहीं है पर लग रहा है वो कई जगा फिर से पैदा हो रहा है उस तरह के बहुत से लोग यहां महाँ पैदा होते रहते हैं पर कम से कम वो यहां नहीं है हमें सीखना चाहिए और यह जानकर और समझ कर जीवन जीना चाहिए कि कई माइनों में आपके लिए सबसे अच्छी चीज यह है कि आप एक दिन मर जाएंगे कल्पना कीजिए कि अगर आप नहीं मरते तो आप कितनी बड़ी परिशानी बन जाएंगे आपको जीवन पूरी तरह जीना चाहिए जो भी आपकी सर्वोच चक्षमता है आपको उसके मताबिक जीना चाहिए पर समय आने पर आपको जरूर मरना चाहिए है ना तो अगर आप मृत्यू को नकारात्मक मानते हों तो सकारात्मक क्या है अमर्ता यह आपकी सबसे बड़ी मूर्खता होगी सिकंदर जैसे बेवकूफ में भी वो पानी नव पीने की बुद्धी थी तो यह समझना बहुत जरूरी है कि योग अमर्ता के बारे में नहीं है योग समझदारी से जीने के बारे में है बारे मेंद़ कि में बारे में है झाल झाल